नमस्कार दोस्तों, Fantasy Sports Professor के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे fantasy tips and best Dream11 combination for Leipzig versus PSG. Champions League का ये मैच आज रात में डेढ़ बजे से है। जैसे आप देख सकते हैं दोस्तों, ये ग्रुप एच का मैच है। दोनों टीम्स टेबल पर सेकंड पोजीशन पर हैं तीन तीन पॉइंट्स के साथ। दोनों टीम्स इस्तांबुल के अगेंस्ट जीत चुकी हैं सेम स्कोर लाइन से, जो कि है टू नील का। और दोनों टीम्स मैनचेस्टर यूनाइटेड के अगेंस्ट अपना इंडिविजुअल गेम्स हार चुकी हैं। जब पीएसजी टू वन हारी थी और लेप्जिग ने तो शॉक फाइनल वाली डिफीट ली थी, जो आप यहाँ देख सकते हैं। लेप्जिग के लिए एक बहुत ही अनयूजुअल चीज हुई है कि ये बैक टू बैक अब दो गेम्स हारी है। यूनाइटेड के अगेंस्ट Champions League हारी, उसके बाद बुंडेसलीगा में ग्लैडबैक के अगेंस्ट भी वन नील हार गई। उसके पहले तीनों मैचें जीती थी, सब में दो गोल्स इन्होंने स्कोर करे थे और दो में दो क्लीन शीट भी रखी थी। पीएसजी की बात करें तो पीएसजी यूनाइटेड के बाद हारने अगेंस्ट हारी थी, उसके बाद से आप देख सकते हो इन्होंने तीन लगातार विक्ट्री पाई है, जहां उन्होंने मिला के नौ गोल स्कोर करे हैं और एक भी गोल कंसीड नहीं करा है। पर दोस्तों इस पर्टिकुलर गेम में कुछ चीजें बहुत अलग होने वाली हैं, कुछ प्लेयर्स मिसिंग होने वाले हैं। सारी डिटेल्स मैं आपको आगे बता दूंगा कि कैसे वो इंपैक्ट करेगा इस पर्टिकुलर गेम पे, पीएसजी पे और रिजल्ट पर। की स्टैट्स की बात करते हैं, पीएसजी ने अपनी लास्ट पांच अवे गेम्स में क्लीन शीट रखी है इन Champions League, जो बहुत इंपॉर्टेंट स्टैट है। शायद आज के दिन वो इतना काम ना भी आए, बट काफी अच्छा हिस्टोरिक फिनोमेना है जो हमें ध्यान में रखना चाहिए। लेप्जिग अपनी अठारह Champions League मैचेस के में से छह में हारा है और अपनी लास्ट आठ होम गेम्स में Champions League में से तीन में हारा है। तो दोस्तों ये दोनों टीम्स मिल रही हैं। लास्ट टाइम जब ये मिली थी वो Champions League का सेमीफाइनल था, जहां पीएसजी ने लेप्जिग को थ्री नील से हराया था। उसके बाद ये पहली मुलाकात हो रही है इन दोनों टीम्स की। इंटरेस्टिंग गेम होगा, but only difference is going to be multiple injuries, जिससे इस पर्टिकुलर गेम का पूरा रुख बदलने वाला है। तो ऐसे ही और इंटरेस्टिंग स्टैट्स और Analysis के लिए आप हमारा TELEGRAM Channel Join करना मत भूलिएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। फ्री चैनल है, आप फटाफट वहां ज्वाइन कर सकते हैं और आपको सारी डिटेल्स, टीम्स एक्सेट्रा सब कुछ मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको अब तक का वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because आपके लाइक्स और सब्सक्रिप्शन से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिल जाती है। एक्सपर्ट इलेवन की तरफ से देखेंगे और यहाँ आता है you know वो इंपॉर्टेंट चीज़ है। लाइप्जिग के जो तीन डिफेंडर्स हैं, क्लॉस्टरमैन, लाइमर, मुकियल, ये तीनों इस पर्टिकुलर गेम में अनअवेलेबल होंगे, जो उनके लिए थोड़ा सा झटका है। ऊपर की तरफ पुलसन, उनको और ओल्मो, ये तीनों रहेंगे। पीएसजी की तरफ से देखिए दोस्तों मल्टीपल इंजरीज हैं, बर्नार्ड नहीं है। सबसे पहले चालू करते हैं दो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स से, नो नेमार नो एम्बापे। ये काफ़ी क्रिपल कर देती है पीएसजी के अटैक को, तो इसीलिए पूरा पलड़ा या पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आएगी मोइसे कीन और मरिया पे, एंजल डी मरिया पे। कीन ने पिछले तीन गेम में चार गोल स्कोर करे हैं, तो वो तो उम्मीद कर रहे होंगे कि उनको फिर से और चांसेस मिले और इस नेमार और एम्बापे की एब्सेंस का वो पूरा पूरा फायदा उठा सकें। नेमार पे, मरिया पे रिस्पॉन्सिबिलिटी ये होगी डी मरिया पे कि चांसेस क्रिएट कर सकें for Kean and Sarabia to score.
एक और इंपॉर्टेंट प्लेयर जो नहीं होगा इस पर्टिकुलर गेम में वो है ड्रैक्सलर, वराटी और इकार्डी। ये तीनों भी अनअवेलेबल होने के कारण थोड़ा सा इनएक्सपीरियंस होगा इनके अटैक में in terms of flashy names, but Di Maria अपने आप में एक स्टार है, मोइसे कीन अच्छे फॉर्म में है। और इस गेम में एक और चीज़ जो होने वाला है, परेरा को डिफेंस टुशेल डिफेंस में लेके जा रहे हैं ताकि मार्किनोस फिर से डिफेंसिव मिड में आ जाए। और ये दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट मूव होती है बिकॉज मार्किनोस को जो हेल्प, हेल्प कर पाते हैं आगे और पीछे की तरफ, उससे काफ़ी इंप्रूव हो जाती है इनकी ओवरऑल गेम। हरेरा और गोए ये मार्किनोस को सपोर्ट करेंगे आइदर फ्लैंक से। की प्लेयर्स की बात करते हैं तो लेप्जिग की तरफ से पुलसन इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, दो गोल एक असिस्ट दिए इन्होंने पांच गेम में। फॉसबर्ग के दो गोल एक असिस्ट है और एंजेलिनो जो इनके लेफ्ट बैक है अब तक दो गोल मार चुके हैं, काफी बढ़िया प्लेयर हैं, आपको इनको ध्यान में जरूर रखना है। ऑल्मो को देख सकते हो आप दोस्तों, तीन असिस्ट दिए हैं अब तक, नुंकू के एक असिस्ट है और हेल्सनबर्ग और उपामेचानो के भी गोल्स आ चुके हैं। पीएसजी की तरफ से एम्बापे अब तक इस पर्टिकुलर गेम में अवेलेबल नहीं है, सात गोल चार असिस्ट मारे इन्होंने छह गेम में, पर अवेलेबल नहीं है। सराबिया ने नौ गेम्स खेली हैं, उसमें दो गोल चार असिस्ट हैं, तो ये काफी क्रिटिकल प्लेयर हो जाएंगे आज के पर्सपेक्टिव से भी। नेमार भी इस पर्टिकुलर गेम में अवेलेबल नहीं है, तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर जो यहाँ पे अवेलेबल होगा वो होंगे मोइसे कीन, जो एक्स एवर्टन प्लेयर हैं, पिछले चार तीन गेम में चार गोल मार चुके हैं, सीजन में अब तक, लीग में अब तक दो गोल मार चुके हैं। डी मरिया का एक गोल एक असिस्ट है, मार्किनोस का एक गोल है और हरेरा का एक गोल है। तो दोस्तों ये मोटा मोटा हमारे की प्लेयर्स हो जाएंगे जो हमने हाईलाइट किए हुए हैं यहाँ पे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पिक्स में भी। इन्हीं में आपको मोस्टली रोटेट करना होगा अपनी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पिक्स, ताकि आप मैक्सिमम एडवांटेज ले सको इस पर्टिकुलर गेम से। अब चलते हैं सजेस्टेड dream11 team की तरफ और यहाँ पे हमने क्या किया है। अप फ्रंट हमने पूलसन को पिक किया हुआ है बिकॉज हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अगर गोल्स आएंगे तो पूलसन इसमें इन्वॉल्व होगा। और किस स्कोर लाइन की तरफ हम जा रहे हैं, मैंने आपको कुछ डिटेल्स बताई थी जब हम की स्टैट्स में डिस्कस कर रहे थे, अगर आपने नहीं सुने हैं तो आप प्लीज़ वहाँ चले जाना, आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टैट्स वहाँ से पता चल जाएंगे। सो जो की प्लेयर्स हम जिस पे ऊपर ध्यान दे रहे हैं उससे ऊपर एक है ये पूलसन, बिकॉज जो एक्सपेक्टेड स्कोर लाइन हमारी तरफ से जो हम एक्सपेक्ट करके जा रहे हैं वो होगा टू ऑल के आसपास या two one in favour of Leipzig, जो कि होम टीम है इस पर्टिकुलर फिक्सर में। मिडफील्ड में हमने ऑल्मो, नुंकू, फॉर्सबर्ग, डी मरिया और हरेरा इन पांच प्लेयर्स को लिया हुआ है। पांचों के पांचों अपने आप में काफ़ी क्रिटिकल हैं, काफ़ी अटैकिंग हैं और असिस्ट या गोल्स इनकी तरफ से आ सकते हैं। डी मरिया प्रेफर्ड या top captaincy vice captaincy pick होंगे। ऑल्मो का जैसे हमने देखा था दोस्तों, अच्छे खासे असिस्ट आए हुए अब तक। नुंकू भी काफ़ी इन्फ्लुएंस कर जाते हैं गेम को और फॉर्सबर्ग अगर आप देखोगे तो आई थिंक इनके सेकंड हाईएस्ट स्कोरर हैं अब तक। तो ये मोटा मोटा हमारे की प्लेयर्स हो गए मिडफील्ड की तरफ से। डिफेंस में हमने क्या किया है, नवाज को, उपामेचानो, हेनरिक्स, कुर्जावा और मार्किनोस, इन चार प्लेयर्स को लिया हुआ है। कुर्जावा दोस्तों अगर आप देखोगे तो राइट बैक पे शुरू कर रहे थे पिछले कपल ऑफ गेम्स में, तो वो इंपॉर्टेंट प्लेयर होंगे। मार्किनोस भी डिफेंसिव मिड खेलेंगे, हालांकि वो लिस्टेड है as a defender but defence में खेलेंगे और काफ़ी अच्छे पॉइंट्स, उम्दा पॉइंट दे जाते हैं because of completed passes, interceptions etcetera etcetera.
तो जैसे मैं हमेशा कहता हूँ दोस्तों, ये हमारी सैम्पल टीम है। फाइनल टीम आपको डेडलाइन से 10 टू 20 मिनट्स पहले हमारे TELEGRAM Channel पे मिल जाएगा। तो प्लीज़ हमारी फ्री TELEGRAM Channel ज्वाइन करना मत भूलिएगा। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। यदि लिंक के थ्रू ज्वाइन करने में दिक्कत होती है तो आप टेलीग्राम ऐप पर जा सकते हो, वहाँ Fantasy Sports Professor ये स्पेलिंग यहाँ पे दिया हुआ है, टाइप कर देना और आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों ये आपको अब तक का वीडियो अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हम जल्द मिलेंगे आपसे कई और फुटबॉल और क्रिकेट गेम्स की Analysis के साथ। धन्यवाद।